Hey guys welcome back to my channel और आज मैं लेके आई हूँ review video और वो जो रिव्यू है वो होने वाला है इस प्रोडक्ट पे। ये है स्विस ब्यूटी का high coverage foundation और आज का रिव्यू इसके ऊपर है। So without wasting your time चलते हैं इस वीडियो की तरफ। Let's get started. सो ये है स्विस ब्यूटी का high coverage foundation. This is waterproof base foundation as written over here. So ये है बेसिकली एक foundation है जो क्लेम करता है कि ये high coverage है। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे कितने बड़े बड़े वर्ड्स में लिखा है high coverage. तो ये स्विस ब्यूटी का है। स्विस ब्यूटी बहुत अच्छी ब्रांड है, लाइक ड्रग स्टोर में अच्छी ब्रांड है, इसके प्रोडक्ट अच्छे होते हैं। ऐसे आउटर पैकेजिंग में आता है, लाइक ये कार्डबोर्ड की पैकेजिंग है, इसमें सब कुछ ingredients and uses and description सब कुछ इधर मेंशन है। तो मैं यहाँ पे इसकी फ़ोटो डाल दूँगी, सो आप आराम से पढ़ सकते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स, इसके uses and all the written things. So ये है इसका लाइक एक पैनल, एक तरफ ये हाई coverage का बड़ा सा बोर्ड है, लाइक <laughs> बड़ा सा वर्ड है, एंड एक तरफ इसकी प्रोडक्ट की फ़ोटो है एंड एक तरफ ये मैन्युफैक्चरिंग एंड सब रजिस्टर्ड नंबर या सब यहाँ पे शेड नंबर और यहाँ पे शेड नेम लिखा है। सो, ये है आउटर पैकेजिंग। सो इसकी प्राइस की अगर बात करें तो ये रिटेल करता है थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ और इसकी जो नेट वेट है क्वांटिटी वो है सिक्सटी ग्राम। और अब इसको खोल के देखते हैं इनर पैकेजिंग। सो इसकी इनर पैकेजिंग कुछ ऐसी है, लाइक काफ़ी ट्रेंडी ग्लास बॉटल में आती है ये और काफ़ी देखने में काफ़ी अच्छी अट्रैक्टिव है, नो डाउट। ये पंप बॉटल में आती है जो बहुत ही अच्छी खास बात है, because आपको जब भी foundation चाहिए होता है you don't need to like touch from your hand और just prop it over here, just pump and you are ready to go. So इसकी पैकेजिंग है, ये ऐसा कवर है एंड ये इसकी ओवरऑल पैकेजिंग है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे again shade number and shade name लिखा है, तो अगर आपसे ये आउटर बॉक्स गुम भी जाता है तो आपके पास शेड नंबर महफूज है, महफूज है। सो, अब बात करते हैं हम इसकी एक्चुअल प्रोडक्ट की, लाइक इनसाइड वाले प्रोडक्ट की। जब भी आप ऐसे पंप करोगे ऑब्वियसली प्रोडक्ट निकलेगा और ये जो प्रोडक्ट है वो थोड़ी लिक्विडी है और मेरे से एक गलती हुई या जो भी कहिए, this is like one to two shade lighter from my skin tone. So online ये हो जाता है, तो आप ये चीज़ ख्याल रखिएगा। अगर हो सके तो आप अपने लाइक मार्केट से ही खरीदें, खास करके foundation, because shade का बहुत ज़्यादा लोचा हो जाता है ऑनलाइन। सो ये है foundation एंड ये बहुत ज़्यादा लिक्विडी है, लाइक लिक्विडी नहीं है, ये कंसिस्टेंसी में बहुत वाटरी है। सो आप इसे देखो, आप इसे ब्लेंड करोगे तो ये बहुत ज़्यादा वाटरी है एंड बहुत अच्छे से ब्लेंड होता है, नो डाउट। और शेड से लाइटर आ गया है तो you can see कितना, लाइक मेरे हैंड्स तो ऐसे भी थोड़े लाइक फेस के अकॉर्डिंग थोड़ा ज़्यादा डार्क है। सो, यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही लाइट लग रहा है, लेकिन फेस पे इतना लाइट नहीं लगता है फॉर श्योर।
सो, ब्लेंड बहुत ही ईजिली हो जाता है। इसकी कंसिस्टेंसी वाटरी है एंड ये बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाता है, बिल्कुल आपके स्किन में अब्जॉर्ब हो जाता है और आपके सेकंड स्किन जैसा फील होता है आपको। ऐसा नहीं लगेगा कि आपने अगर सेम शेड का है तो मेरे तो शेड ही गलती आ गए हैं, लाइक गलत आ गए हैं तो ये थोड़ा पैची लग सकता है, बट अगर आपके सेम स्किन का foundation है तो ये बिल्कुल अब्जॉर्ब हो जाएगा आपके फेस में और बिल्कुल पता नहीं चलेगा कि आपने कोई foundation लगाया है। आप देख सकते हैं मेरे हैंड। सो बेसिकली सो ये foundation मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि बिल्कुल सेकंड स्किन जैसा फील होती है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता कि आपने बहुत ज़्यादा हैवी foundation लगा रखा है अपने फेस पे, बहुत ज़्यादा लाइक लेयरिंग ऐसा फील नहीं होता है आपके फेस पे, एकदम सेटल डाउन हो जाता है और बिल्कुल भी लाइक हैवी नहीं लगता, बिल्कुल भी पैची नहीं लगता। ऑल्दो मेरा स्किन शेड थोड़ा लाइट है तो ये थोड़ा लग सकता है, बट ये foundation मुझे बहुत पसंद आया। और इसके प्राइस की बात करूँ तो ये थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ की मैंने फ्लिपकार्ट से ख़रीदी है, बट मुझे ये ऑन डिस्काउंट टू सेवेंटी या टू एटी रुपीज़ में मिल गया है। That is a good deal. Price range के अकॉर्डिंग ये foundation मुझे बहुत अच्छा लगा। और अब देख लेते हैं इसका लाइक कवरेज। ये जो हाई कवरेज की ये बात करता है, क्या सच में ये हाई कवरेज देता है? Let's just check out. मैंने फेस पे कुछ भी वेयर नहीं कर रखा है, लाइक नथिंग, सिर्फ मैंने प्राइमर लगा रखा है और कुछ नहीं है फेस पे। तो अब मैं लगा लेती हूँ ये foundation. और foundation लगाने के लिए मैं एक तरफ ब्रश यूज़ करूँगी और एक तरफ ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करूँगी। ये मैंने लगा लिया foundation, ये एक ही कोट। अब मैं इसके ऊपर एक और लेयर लगाऊंगी, लाइक अगर आपको फुल कवरेज चाहिए तो क्या ये लाइक फुल कवरेज दे पाएगा? तो let me just check out. So ये मैंने कवरेज बिल्डअप कर लिया है और आप क्लियरली कवरेज देख सकते हो। ये मीडियम कवरेज देता है, लाइक टू लेयर्स के बाद भी इसने फुल कवरेज नहीं दी है। ये बिल्कुल भी पैची नहीं है। ऑल्दो मेरे स्किन से ये एक से दो शेड लाइटर है, बट ये फिर भी पैची नहीं लग रहा है। ये फिर भी लाइक ऐसा नहीं लग रहा है कि मैंने दूसरे कलर का foundation लगाया है। एंड वन मोर थिंग, ये स्लाइटली ऑक्सीडाइज होता है, लाइक स्लाइटली, ये बहुत ज़्यादा ऑक्सीडाइज नहीं होता, ये स्लाइटली स्लाइटली ऑक्सीडाइज होता है। सो, अगर आप एक शेड लाइटर लेते हो तो दैट्स ओके, एक शेड लाइटर ले सकते हो इस foundation की। सो, आप कवरेज देख सकते हो, मुझे इसने ये कवरेज दिया है। और अब इस साइड मैं ब्लेंडर से लगाऊंगी और ये और ये बिल्कुल भी थिक नहीं है, एकदम वाटरी कंसिस्टेंसी है, बहुत आराम से ब्लेंड हो जाती है ये।
सो, ये है ब्यूटी ब्लेंडर का कवरेज एक कोट के बाद। लाइक like मैंने एक बार लगाया है और मुझे कुछ ऐसा कवरेज मिला है। और इस साइड की स्किन थोड़ी ज़्यादा ग्लोइंग लग रही है rather than this side because brush से थोड़ा मैट लुक आता है और ब्यूटी ब्लेंडर से क्योंकि ये गीला होता है सो ये थोड़ा सा लाइक ग्लोई एंड काफ़ी नेचुरल लुक आता है। सो, ये है एक बार की कवरेज फ्रॉम ब्यूटी ब्लेंडर और इसे मैं एक बार और बिल्ड करूँगी। तो आप देख सकते हैं इस साइड मैंने ब्रश से अप्लाई किए हैं दो कोट और इस साइड भी मैंने दो कोट ही अप्लाई की है बट ब्यूटी ब्लेंडर से। बट uh, मुझे कवरेज दोनों तरफ़ ही काफ़ी सिमिलर लग रही है नहीं तो ऐसे होता है क्या foundation जो आप अगर ब्रश से लगाते हो उसकी कवरेज थोड़ी हाई रहती है रादर देन ब्लेंडर से क्योंकि ब्लेंडर जो है वो थोड़ा प्रोडक्ट अब्जॉर्ब कर लेता है तो उसके कारण थोड़ा कवरेज कम हो जाती है। बट मुझे यहाँ पे बिल्कुल भी ऐसा कुछ डिफरेंस नहीं लग रहा है कि मैंने कौन साइड ब्रश लगाया है कौन साइड ब्यूटी ब्लेंडर से लगाया है। ये दोनों साइड इक्वल ही लग रही है कवरेज और कवरेज की बात करें तो ये medium low to medium coverage है। इसे हाई कवरेज बिल्कुल भी नहीं कहेंगे। और दो कोट लगाने के बाद भी मुझे मीडियम कवरेज ही मिली है। ये हाई कवरेज या फुल कवरेज नहीं है, जैसा कि ये क्लेम करता है। नहीं है ये इतना हाई कवरेज। अगर आप ये चीज़ देख के और इसे परचेज़ करते हो तो ये चीज़ ये नहीं करता लाइक हाई कवरेज नहीं करता। शायद इसलिए इसीलिए इन्होंने बहुत ज़्यादा बड़े बड़े वर्ड्स में लिखे हैं हाई कवरेज। अगर प्रोडक्ट सही में हाई कवरेज करे तो इतना बड़ा लिखने की ज़रूरत ही नहीं थी। ये हाई कवरेज तो नहीं है बट ये ड्रग स्टोर में बहुत अच्छा foundation है। ये बहुत जल्दी ब्लेंड हो जाती है और कवरेज लो टू मीडियम है like which is quite good. मुझे अगर डेली मेकअप नहीं करते हो, आप ओकेजनल मेकअप करते हो तो आपको हाई कवरेज पसंद भी नहीं आएगा। लाइक जो डेली वेयर डेली मेकअप करते हैं वो जो मेकअप से ज़्यादा यूज टू होते हैं उन्हें हाई कवरेज पसंद आती है, लेकिन जो लोग नहीं यूज़ करते डेली मेकअप, वो कभी कभी जो मेकअप करते हैं उन्हें हाई कवरेज नहीं पसंद आएगी, उन्हें ऐसी ही कवरेज पसंद आएगी like low to medium. So उनके लिए ये foundation अच्छा है जो बहुत ज़्यादा हाई कवरेज नहीं मांगते हैं, बट ऐसा foundation चाहते हैं जो उनकी सेकंड स्किन जैसा लगे, वो ल, वो लगाने के बाद भी ऐसा ना लगे कि आपने कोई foundation लगा रखा है। उन्हें वो लोग इस foundation के साथ जा सकते हैं एंड ये अपने प्राइस को जस्टिस करता है, जितने लाइक जितने प्राइस किए हैं अकॉर्डिंगली ये बहुत अच्छा वर्क करता है। सो, अगर आप लेना चाहते हैं ये foundation, ये गुड ट्राई है, आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं इसे। तो ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल बटन को प्रेस कर दें। अगर आपको ये प्रोडक्ट खरीदना हो तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, please go and check it out. Thanks for watching this video.